कहले माइं हो ånd है 那我們 अधे पार्डियो सॉल्डेश 시청 निदिन के इस वीडियों में हम किवल सैस सपें शंक के फारे में इस टडिए जा रहा है तो इससे पहले वाले वीडियो में स्टडी जेए सभीशस्ट locks start करते suspension लेकिन suspension क्या होता है? A suspension ही जे heterogeneous mixture क्या होत? heterogeneous mixture होता है in which the solute particles do not dissolve in which the solute particles do not dissolve but remains suspended throughout the bulk of the medium लेकिन वो क्या होता? वो फूरे solution में क्या होता? ये फैले रहता है, ठीक है For example, लेखिने write-down करेंगे इसका suspension का का फॉर एग्जामबल के जैसे क्या लेले हम चाग तौर सपाने ओंक को दिखे ये चाथ होता लिखने मुले ठीक है इसको का करगे भुण करके क्या कर देजिए न को उसको वाटर मिजैसे डिजॉव करेंगे तो जो चाक की पार्टकेस रहेगी, वो वाटर में क्या हो जागी, यह सस्पेंट हो जाएगी, ठीक है, तो पहले एक्जामपल लिख लिजेगा, चाक वाटर, ठीक है, मिक्चर, ठीक है, मड़ी वाटर हो गया, मड़ी वाटर, ठीक है, ठोर इन वाटर, एड्सेक्टर, तो यह सब क्या है, यह सब इख्जामपल सह थैं, सस्पेंटसन के, अब देखें समझा, सस्पेंटसन, कि अप जो जब क्या करते हैं मिक्स कर देते हैं तो जो मड्री रहती जो पूरे सलिसे में फैल जाती है इसी चीज़ को छोड़ देते थे तो फिर से जो आधा वो नीचे बैड जाता सेम दिखी एह होता है चरक और वाटर का ले लिए शपूसभ्ञाइर इसमें क्या कर देंगे यहाँ पे यह सुचो पावळ Uh हम इसमें क्या कर देंगे यह हमारा क्या हो जा रहा है यह वाटर है ठीक है वाटर हो गया अब देखिए सब्सक्राइब हमने क्या ले लिया है यह चाक ले लिया है ठीक है चाक के यहिस का हो जाएंगे यह हो जाएंगे पूरी यह स्थ का क्या हो जाएंगे यहां पि जाएंगी क्वान चाञ हुए लो देते हैं ठिक है में इस आपलर 20 minutes 20 minute without disturbance what without disturbance without this disturbance without disturbance हम इसको क्या करते हैं ऐसे ही छोड़ देते तो फिर देखी क्या हो जाएगा इसमें जो हमारा चाग की पाटरकिल्स रहेंगी हो जाएंगी यहां पर जाएंगी यह जो अधे सस्पेंसर वोते ही उपर क्या हो जाएंगा और नीचे हैं चात की जो पार्ड सांगे यह आ जाएंगे ठीक समझ गया तो यही हो गया और एक चीद देखें इसमें से हमने solution में पढ़ा था जो solute की पार्ट की वेरी वेरी क्या होती है less होती है less than one nanometer ठीक है तो उसको हम अगर filtrate करते थे solution को तो उसमें completely जो पूरा solution होता था वो हो जाता था लेकिन अगर हम इस solution को क्या करेंगे filter करेंगे ठीक है तो इसमें जो solute की particles रहेंगे में जो चाक powder रहेगा वो क्या हो जागा filter paper के ऊपर क्या हो जाएगा रूप जाएगा ठीक है और जो वाटर है कि यह नीचे आ जाएगा ठीक तो इतना दीकिस यह suspension में समझ गए suspension में कोई भी चीट का अगर यह suspend होती है ठीक है मिस water में किसी भी चीज में आप डिजॉल्व करते वो डिजॉल्व नहीं होती है ठीक जैसे फ्लोर इन वाटर हो गया यह भी जाम पले suspension का अब चलिए देखिए next heading क्या डालते है आहा प्रॉपरिटी आप suspension इसकी देखिए पर लिजे बहुत important है प्रॉपरिटी है है heading डालेगा प्रॉपरिटी आप प्रॉपरिटी आप सब्सपेंसर देखिए इसकी कौन कौन सी प्रॉपरिटी है 1st प्रॉपरिटी देखिए क्या जानते है यह suspension इसे heterogeneous mixture होता ठीक है heterogeneous में solute or solvent क्या होती है dissolve नहीं होते है ठीक है तो देखिए क्या होता 1st property क्या लिखेंगे इसकी कि दा सस्पेंशन इज आ हेट्रोजीनस मिक्चर हेट्रोजीनस मिक्चर फिर्स्ट पॉपर्टी यह होगी यह तो जानते हैं ठीक है इसको पहले बताते हैं सेकेंड पॉपर्टी राइडाउन करिएगा अब देखें इसके जो हमारे पार्टिकल्स रहेंगे जो सॉल्यूट प यह जो चाक की पार्टिकल्स रहेगी इसको हम अपनी नेगड आई से देख सकते हैं ठीक है इसमें देख ले जाएंगे ठीक है जो हमारे यह चाक का पाउडर इसमें देख ले जाएंगे लेकिन सल्यूशन में अगर हम यहां पर क्या करते हैं सूगर एडगर सल्यूशन बन संदा पार्ट केल से आफ आज सस्पेंशन केन भी सीन कैन भी सीन बाइदी नेकड आइज बाइदी नेकड आइज अभी नंगी आखो से हम जो सस्पेंशन की पार्ट केल्स होती है इसको हम आसानी से देख सकते हैं ठीक है तो यह सेकंड प्रॉपर्टी थी थार्ड प्रॉपर्टी यह राइड आउन करियेगा जो सस्पेंशन की पार्ट केल्स है यह लाइट को स्कैटर करती है ठीक है जो सस्पेंशन की जो पार्ट केल्स होती है यह क् किसे साइज होता है ये ग्रेंट रंगें इस लार्गर धैन क्या होता है 100 नेनोमीटर इन से घ выглядers इसलीए इनके जो पार्कीरस होती है ये लाइड को इसकाटर गरते हैं अगर हम यहां से टाउस क्या करते हैं ग्लो करते हैं तो ये इसमें भी दिखाएगा ठीक है तो चलिए ये थर्ड प्रोपेटी राइड आउन करते हैं फिर इसको अच्छे समझाते हैं अप्रोपेटी आफटी आफव अपर्टी आफव अश Спेंशन इसकेर आ इसकर आप इसकेर आ बीम आ अफ़ लाइड बीम आ फे लाइड पासीं पासीं हो इत पासीं हो passing through it and makes its path visible and makes its path visible. देखी क्या करता है आप पाटिके साफे सस्टन से सक्टर रहा वीम आफ लाइट ठीक है यह जो लाइट वीम आफ लाइट होती है उसको सक्टर करता है ठीक है इस का वीम आफ लाइट εδώ and makes it росс produ ho और जो इसका पांट रहता लाइफ का उसको ुसेजवल कर देता है ठीक है अब देखे शब्सती हमने क्या ले लिया कि यहां पे शब्सक्राइब हमने जडिखे एक टॉर्स ले लिया ठीक है ये क्या है torch है ठीक है torch हमने ले लिया ठीक है अब एक देखेर हमने क्या ले लिया यहांपे solution ले लिया 생각 है यहांपे क्या ले रहे है solution में suppose that यह क्या होगया water और इसमें किसी चीज़़ का है suppose that यह water हो गया plus sugar यह क्या बन यह हमारा solution हो जाएगा ठीक है यह पूरा देखिए completely यह solution दिया गया ठीक है अब दूसरा देखिए क्या ले लेते हैं example यहाँ पे इसका ले लिजे ठीक है क्या है चाक plus water यह क्या हो जाएगे यह suspension बना लेगा ठीक है suspension बन जाएगा यह क्या है suspension अब देखिए जैसे ही हम क्या करेंगे light को क्या करेंगे glow करेंगे light के यहाँ पे बटन को on करेंगे ठीक है तो हम देखिए क्या जानते हैं जो हमारा यह solution होता है इसमें क्या होते हैं जो particle की size होती है यह less than होती है क्या कितने one nanometer 1 less than 1 nanometer होती है and इसमें जो particles की लिए की size होती है यह 100 nanometer से भी जादा होती है यह less than 1 nanometer होती है और यह 100 nanometer diameter से भी यह जादा होती है particles की size ठीक है तो यह दोनों होगे अब दीए जैसे हम यहाँ पे light grow करते है तो यह क्या करता है यहाँ पे देखे एक error है कि the particle of suspension scatter a beam of light क्या करता है यह scatter करता beam of light passing through it and makes its path visible and solution की particles देखे बहुत ही छोटी होती है इसलिए यह क्या करता है यह सपोज़ कर यह light जला रहे है इसकी दीखी size बहुत छोटी ही होती है ठीक है इसलिए यह light the particle of solution यह क्या करता है यह do not scatter beam of light यह क्या करता है यह do not scatter up beam of light क्योंकि इसकी size क्या होती है less than one nanometer से होती है ठीक है तो इसलिए इसके अंदर क्या होता है जो light का path होता है यह visible नहीं होता किसके अंदर solution के अंदर solution के अंदर light का path visible नहीं होगा लेकिन इसके अंदर क्या करता है यह स्कैटर करता है इसके अंदर क्या होगा यह जो लाइट का पाथ रहेगा यह दिखाई देगा ठीक है यह देखे आप पर यह प्रकेली करके देख सकते हैं ठीक है इसको देखे क्लास में करा देंगे ठीक है तो यहां पर जो लाइट का पा ठीक है यहां पर यह साइज भी यह राइडाउन का लेजेगा प्रॉपरेटी यह भी आ गई क्योंकि इसकी जो साइज होती पार्टिक्स की यह ग्रेटर राइन क्या होती है हंडेड नैनोमीटर इन डामीटर ठीक है इतनी होती है next property write down fourth fourth property means the particles of suspension do not pass through the filter paper the particles of the particles of suspension suspension do not pass through of filter paper through of filter paper okay okay the part here is the suspension do not pass through filter paper pass not the solute the filter paper on the top it will burn so this is the important property this is the right down so this is the suspension I hope you have to be a doubt आउट नहीं होगी ठीक है और एक चीज़ था एक चीज़ और लिखिए एक पॉपर्टी मिस्ट दस सस्पेंशन दस सस्पेंशन दस सस्पेंशन और अनिस्टेबल और अनिस्टेबल उस सकता बसे विखिया सकनल दस का पासवचा करेंशन आर अनिस्टेबल 3 मिख अनिस्टेबल और मिख और अनिस्टेबल और अस्टेबल स्टेबल क दimento सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर हम उसको छोड़ देते हैं तो इसकी जो पार्ट किल्स होती ही यह क्या हो जाएगी नीचे सेटल आउं हो जाएगी फिर अगर आप उसको क्या कर देंगे टाच कर देंगे या फिर यह से मिक्स कर देंगे तो फिर से क्या हो जाएगी वह सस्पेंशन के फॉर्म में आ जाएगा तो इसलिए कहा रहा कि दा सस्पेंशन और अनिस्टेबल यह अनिस्टेबल होता ओके अंडेसे ना तो यह सब इत्ती प्रॉपर्टी थी आयोप आपको समझ गाया होगा ठीक है फिर दे नेक्स्ट वीडियो में हम इसके स्टेडी करेंगो के ओके ओके थैंक्यू